भारत ने अब तक वनडे World Cup में कुल चौरासी मैच खेले हैं, जिसमें से तिरपन में उसे जीत हासिल हुई है, जबकि उनतीस मैच उसने गंवाए हैं। एक मैच टाई रहा और एक मैच का परिणाम नहीं निकला। भारत ने वनडे World Cup में अपने चौंसठ दशमलव चार पाँच फीसदी मैच जीते हैं। भारत World Cup इतिहास की दूसरी सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाली टीम है। भारत से ज़्यादा मैच केवल ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं, जिसने अपने चौरानवे वनडे World Cup मैचों में उनहत्तर में जीत दर्ज की है। सचिन तेंदुलकर 2011 World Cup में भारत के सबसे कामयाब बल्लेबाज रहे और उन्होंने नौ मैचों में तिरपन दशमलव पाँच पाँच की औसत से चार सौ बयासी रन बनाए, जिसमें दो शतक और दो अर्धशतक शामिल थे। इसके बाद गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग का नाम है, जिन्होंने क्रम से तीन सौ तिरानवे और तीन सौ अस्सी रन बनाए थे। वहीं 2011 World Cup में जहीर खान टूर्नामेंट के संयुक्त रूप से सबसे कामयाब गेंदबाज थे, जिन्होंने नौ मैचों में 21 विकेट झटके थे। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर रहे युवराज सिंह, जिन्होंने 15 विकेट झटके और साथ ही तीन सौ बासठ रन भी बनाए थे। भारत के उन्नीस सौ तिरासी World Cup की बात करें तो इस World Cup में किसी ने भी भारत को World Cup जिताने का जीतने का दावेदार नहीं माना था, लेकिन जब कपिल देव की कप्तानी वाली भारतीय टीम ने पहले मैच में वेस्टइंडीज को हराया तो उसने हर किसी को हैरान कर दिया। ग्रुप मैचों में भारत चार जीत और दो हार के साथ ऑस्ट्रेलिया से आगे रहते हुए सेमीफाइनल में पहुंचा। भारत ने सेमीफाइनल में इंग्लैंड को छः विकेट से हराते हुए फाइनल में जगह बनाई थी। फाइनल में भारत ने एक सौ तिरासी रन पर सिमटने के बावजूद वेस्टइंडीज को तैंतालीस रन से हराकर पहली बार World Cup का खिताब जीता था। बात करें उन्नीस सौ तिरासी World Cup के कुछ प्रमुख आंकड़ों की तो रोजर बिन्नी उन्नीस सौ तिरासी World Cup के सबसे कामयाब गेंदबाज रहे और उन्होंने आठ वनडे मैचों में अट्ठारह दशमलव छः छः की औसत से अट्ठारह विकेट लिए। वहीं मदन लाल ने आठ मैचों में सोलह दशमलव सात छः की औसत से सत्रह विकेट चटकाए। कपिल देव सबसे कामयाब बल्लेबाज रहे, उन्होंने साठ दशमलव छः जीरो की औसत से तीन सौ तीन रन बनाए, जिनमें जिम्बाब्वे के खिलाफ खेली गई एक सौ पचहत्तर रन की नाबाद पारी भी शामिल थी। साथ ही कपिल देव ने गेंदबाजी में भी कमाल दिखाया और बीस दशमलव चार एक की औसत से बारह विकेट भी चटकाए थे। भारत ने 28 साल के इंतजार के बाद जब 2011 का World Cup जीता तो अगर बात करें 2011 के World Cup की तो भारत ने 2011 में वनडे World Cup जीता।
इसे अट्ठाईस साल के बाद।
भारत ग्रुप बी में अपने चार मैच जीतते हुए साउथ अफ्रीका के बाद दूसरे स्थान पर रहते हुए क्वार्टर फाइनल में पहुंचा। भारत ने ग्रुप मैचों में बांग्लादेश, आयरलैंड, वेस्टइंडीज और नीदरलैंड को हराया, जबकि इंग्लैंड से उसका मैच टाई रहा और साउथ अफ्रीका से उसे हार का सामना करना पड़ा। भारत ने क्वार्टर फाइनल में ऑस्ट्रेलिया और सेमीफाइनल में पाकिस्तान को हराते हुए फाइनल में जगह पक्की की थी। भारत ने फाइनल में श्रीलंका को छः विकेट से हराकर दूसरी बार World Cup का खिताब जीता था। 2011 World Cup में टीम इंडिया के कुछ प्रमुख आंकड़ों की अगर बात करें तो सचिन तेंदुलकर 2011 World Cup में भारत के सबसे कामयाब बल्लेबाज रहे और उन्होंने नौ मैचों में तिरपन दशमलव पाँच पाँच की औसत से चार सौ बयासी रन बनाए, जिसमें उनके दो शतक और दो अर्धशतक शामिल थे। इसके बाद गौतम गंभीर, वीरेंद्र सहवाग का नाम आता है, जिन्होंने तीन और 380 रन बनाए। वहीं 2011 World Cup में जहीर खान संयुक्त रूप से सबसे कामयाब गेंदबाज थे। उन्होंने 9 मैचों में 21 विकेट झटके। इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर युवराज सिंह थे, जिन्होंने 15 विकेट झटके और साथ ही तीन सौ बासठ रन भी बनाए। वनडे World Cup में किसने बनाए भारत के लिए सर्वाधिक रन, अगर इसकी बात की जाए तो सचिन तेंदुलकर World Cup में सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं, जिन्होंने 48 World Cup मैचों में छप्पन दशमलव नौ पाँच की औसत से दो हज़ार दो सौ अठहत्तर रन बनाए हैं। इनमें 15 अर्धशतक और 6 शतक शामिल हैं। उनके नाम World Cup इतिहास में सर्वाधिक शतकों का रिकॉर्ड भी है। World Cup में भारत के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाजों में छियालीस दशमलव आठ एक की औसत से एक हज़ार तीस रन बनाने वाले Virat Kohli और एक हज़ार छः रन बनाने वाले सौरव गांगुली तीसरे नंबर पर हैं, तो वहीं Virat Kohli दूसरे नंबर पर। भारत के लिए World Cup में केवल तीन बल्लेबाज ही ऐसे हैं जिन्होंने एक हज़ार से ज़्यादा रन भारत के लिए बनाए हैं। World Cup में किसने लिए हैं भारत के लिए सर्वाधिक विकेट, अगर इस इस पर बात की जाए तो भारत के लिए World Cup में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड जहीर खान के नाम है, जिन्होंने चौवालीस विकेट झटके हैं। जहीर के अलावा जवागल श्रीनाथ ने भी भारत के लिए World Cup में चवालीस विकेट चटकाए हैं, लेकिन उन्होंने चौंतीस मैच खेले हैं। वहीं भारत के वर्तमान खिलाड़ियों में World Cup में सर्वाधिक इकतीस विकेट मोहम्मद शमी के नाम है। शमी World Cup में तीन बार चार विकेट हॉल ले चुके हैं। अनिल कुंबले के नाम भी World Cup में इकतीस विकेट हैं, जबकि कपिल देव ने 28 विकेट झटके हैं। क्रिकेट से जुड़ी तमाम रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।